तो हेलो civil engineers, मैं राहुल कोहली आपका स्वागत करता हूं reinforce के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो steel से रिलेटेड होने जा रहा है। जैसे कि हमारी Site पर जो भी steel प्रोवाइड होता है तो वो ठीक है कि नहीं है, मतलब कि ख़राब है, सही है, आप उसको यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तो इन चीज़ों के भी बहुत सारे Test होते हैं। आज की वीडियो में हम देखेंगे कि कितने तरीके के Test होते हैं, मतलब कि आप अगर ऑन Site पर हैं तो आप steel को किस तरीके से चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ऑन Site पर अगर आप steel को चेक करना चाहते हैं तो वहां पर आपको जब भी कोई आपके सामने गाड़ी आती है तो वहां पर क्या है, आपको मैन्युफैक्चरिंग Test देखने के लिए मिल जाएगा, मैन्युफैक्चरिंग Test सर्टिफिकेट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ये मैन्युफैक्चरिंग Test सर्टिफिकेट क्या होता है, जब भी कहीं पर यूनिट से अगर आपका steel बार बनकर आया है तो वो एक अपना सर्टिफिकेट देते हैं कि ये बार जो हमने बनाए हैं ये एकदम करेक्ट है, मतलब कि इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सर्टिफिकेट आपको इजीली कहीं पर भी प्रोवाइड हो जाएगा, जो भी वेंडर आपका ये steel बार्स लेके आता है वो आपको इजीली प्रोवाइड कर देगा। तो आपको इस मैन्युफैक्चरिंग Test सर्टिफिकेट को एक बार चेक कर लेना है कि क्या-क्या कंपोनेंट उसमें लगे हैं और किस तरीके से वो ठीक है कि नहीं है। पूरा सर्टिफिकेट आपको वहां पर मिल जाएगा, ठीक है। फिर आता है दोस्तों टैग्स। आपने कभी भी Reinforcement देखा होगा तो उसमें आपको दो तीन तरीके के टैग्स देखने के लिए मिल जाएंगे। जैसे कि अगर आप टाटा steel का कोई भी steel लेते हैं तो वहां पर आपको उसका मैन्युफैक्चरिंग दिख जाएगा कि ये टाटा steel का है, ठीक है। तो आपको इससे भी पता लग जाएगा कि ये टाटा steel से बनकर आया है। अगर कोई अलग जिंदल कंपनी का का है तो वहां से भी आपको पता चल जाएगा। उसमें एक आईएसआई का मार्क भी लगा होना चाहिए, क्योंकि जितने भी रीबार्स आते हैं, जितने भी आपकी steel Reinforcement आती है, उसमें आईएसआई का भी मार्क लगा होना चाहिए। अगर आईएसआई का मार्क नहीं लगा है तो वो जो steel है वो ठीक नहीं है, ठीक है, उसको हम यूज नहीं करेंगे। और एक टैग और है जिसको हम कहते हैं 500D, ठीक है। 500D हमारा टैग पर लगा ही रहना चाहिए, क्योंकि जितना भी हमारा steel बनकर आता है वो आपका 500D में ही आता है। और भी बहुत सारे चीज़ें आती है, बट नॉर्मल यूज में जो काम में आता है वो आपका 500D ही काम में आता है। ये जो तीनों टैग्स हैं वो आपको एक बार देख लेने हैं, ठीक है। फिर आता है दोस्तों लेंथ ऑफ बार। आपके सामने अगर कोई भी Steel Reinforcement आया है तो आप उसका एक बार मेजरमेंट से भी चेक कर सकते हैं कि जैसे आपने अगर 12 एम एम का बार मंगाया तो आप उसको मेजरिंग टेप से पूरा मेजर करके देख सकते हैं कि वो पूरा 12 मीटर बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अगर आप कोई भी Reinforcement मंगाते हैं, जैसे 12 एम एम का, 16 एम एम का या फिर 8 का, 10 का, अगर कोई भी Reinforcement मंगाते हैं तो उसको आप एक बार मेजरमेंट करके भी देख सकते हैं कि वो पूरा 12 मीटर बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। अगर 12 से कम बैठता है, जैसे 11.5 बैठ रहा है, 11.7 बैठ रहा है, तो वो Reinforcement ठीक नहीं है, वो आप यूज कहीं पर नहीं कर सकते। उसमें कोई ना कोई मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है, इस वजह से वो जो भी बार है वो 12 मीटर का पूरा नहीं बैठ रहा है, ठीक है। फिर आता है दोस्तों डाया ऑफ बार। जैसे कि आपने कोई भी डाया मंगाया है, जैसे आपने 8 का मंगाया, 10 का मंगाया, 12 का मंगाया, फिर 16 का मंगाया, एक बार दोस्तों आपको पूरा उसका डाया चेक करना पड़ेगा कि अगर मैंने 16 का मंगाया तो 16 डायामीटर उसमें बैठ रहा है कि नहीं बैठ रहा है। आपको इजीली वहां पर बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट दिख जाएंगे, अलग-अलग तरीके के वहां पर गेज होते हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि वो 16 एम का बैठ रहा है या फिर नहीं बैठ रहा है, 12 का है तो 12 का है कि नहीं है, ठीक है। आप फोटोज में भी देख रहे होंगे कि किस तरीके को इसको मेजर कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। फिर आता है दोस्तों weight of bar. Weight of bar में क्या होता है, हमारा जो Reinforcement होता है उसकी अपनी अपनी एक प्रॉपर्टी होती है, मतलब कि अगर उसको हम वेट करके देखेंगे, मतलब तोल के देखेंगे तो उसका एक यूनिट फिक्स आता है। जैसे कि अगर हम 16 एम का बार देखें या फिर 12 एम का बार देखें, अगर हम 12 एम का बार कट करके एक मीटर कट करके उसका अगर वेट देखते हैं तो 0.88 केजी आता है। अगर आपका ये नहीं आ रहा है, 0.88 नहीं आ रहा है, अगर 0.1 आ रहा है, 0.79 आ रहा है, ऐसा कुछ आ रहा है, तो वो जो बार है वो खराब है, मतलब कि उसका मैन्युफैक्चरिंग कुछ ना कुछ डिफेक्ट है, इस वजह से जो एक्यूरेसी है वो नहीं आ रही है, ठीक है। अगर आप Site पर इस चीज़ को निकालना चाहते हैं तो इसका एक फॉर्मूला होता है D square divided by one sixty two, तो आप किसी भी डायमीटर का आप यूनिट वेट निकाल सकते हैं। जो आपका डी है वो आपका बार हो जाता है, आपको सिंपली क्या करना है, D square divide by one sixty two कर देना है। जो भी आपका रिजल्ट निकल कर आएगा उससे आपको चेक कर लेना है। जैसे कि आपका 12 एम एम का अगर 12 आया तो 0.88 केजी के आसपास आएगा, ठीक है। तो आप यूनिट वेट से भी इसको चेक कर सकते हैं। फिर आता है दोस्तों कलर टेस्ट। कलर टेस्ट में क्या होता है, जब भी हमारे पास कोई नया बार आता है तो उसका जो कलर होता है वो ग्रे कलर का होता है, ग्रेइश कलर होता है, ठीक है। अगर वो कुछ दिनों बाद ब्राउन कलर में बदलने लगता है, मतलब कि उसमें रस्टिंग लगना स्टार्ट हो गई है। तो रस्टिंग का भी दोस्तों एक फंडा होता है कि अगर आपने एक बार उठाकर देखा, अगर रस्टिंग आपके हाथ में लगी रह गई तो इसका मतलब है कि बार आपका खराब होना स्टार्ट हो चुका है, तो उसको हम कहीं पर प्रोवाइड नहीं कर सकते। जो आपका ग्रे कलर का जो बार आता है उसको हम कहीं पर भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। बट अगर कहीं पर रस्टिंग लगना स्टार्ट हो चुकी है और वो रस्टिंग आपके हाथ में बैठ जा रही है तो इसका मतलब कि वो बार एकदम खराब है, ठीक है, उसको हम कहीं पर भी यूज नहीं कर सकते। फिर आता है दोस्तों bend and rebend test. Bend और रीबेंड टेस्ट आपका बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। बेंड टेस्ट क्या होता है, सबसे पहले बेंड टेस्ट देख लेते हैं। आपको किसी भी डाया का एक बार लेना है, उसको 180 डिग्री पर घुमाना है, मतलब कि जैसे यू शेप होता है उस शेप में आपको घुमाना है। जो उसका बाहर का पार्ट होता है वो आपका टेंशन जोन होता है। अगर उस जोन पर आपका कहीं पर भी क्रैक डेवलप होता है तो इसका मतलब वो बार खराब है, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों बेंड टेस्ट, क्योंकि जब भी हम 180 डिग्री पर उसको घुमाते हैं तो वहां पर क्रैक डेवलप नहीं होना चाहिए, ठीक है। जो आपका बाहर का पोर्शन होता है वहां पर आपका क्रैक डेवलप नहीं होना चाहिए, ठीक है। फिर आता है दोस्तों रीबेंड टेस्ट। रीबेंड टेस्ट में क्या होता है, आपको एक बार लेना है, उसको 135 डिग्री पर बेंड करना है। 135 डिग्री पर बेंड करने के बाद आपको उसको एक 30 मिनट के लिए बॉईल करना है, ठीक है। जो आपने बार बेंड किया था 135 पे, उसको 30 मिनट्स के लिए बॉईल करना है, ठीक है। बॉईल करने के बाद आपको 157.5 डिग्री पर आपको उसको दोबारा से बेंड करना है, ठीक है। अगर उस टाइम पर आपका बार क्रैक होता है तो भी वो जो बार है वो आपका खराब है। मतलब कि अगर 157.5 डिग्री पर आपका वो बार क्रैक हो जाता है तो वो बार आपके लिए बहुत ज़्यादा खराब है, ठीक है। तो ये होता है दोस्तों बेंड और रीबेंड टेस्ट। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किसी भी Site पर अगर आपको चेक करना है बा, बार किस तरीके से है, बार आपका खराब है सही है, तो ये बेंड और रीबेंड टेस्ट आपको ज़रूर करना आना चाहिए। तो I hope दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि steel पर अगर आप टेस्ट करना चाहते हैं कि ये सही है कि नहीं है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है कि मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट नहीं है, तो आप उसको किस तरीके से कितनी कितनी प्रोसेस से आप उसको चेक कर सकते हैं। ये नॉर्मल टेस्ट हैं जो हम अपने सामने सामने करवा सकते हैं, ठीक है। ऑन Site पर अगर आप खड़े हुए हैं तो ये सारे टेस्ट आप इजीली करवा सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.